बिग बॉस के घर में आए दिन कोई ना कोई ऐसा ट्विस्ट आता है जो ऑडियंस को चौंका देता है और आज भी कुछ ऐसा ही हुआ। चलिए दोस्तों बात करते हैं क्योंकि नॉमिनेशंस जो हैं वो खारिज हो गए हैं। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं aditi sharma. तो बिग बॉस के घर में इस बार जो है दो दो इविक्शन हो रहे थे। एक हो रहा था इविक्शन जो है मिड वीक में और दूसरा इविक्शन वीकेंड का वार में। लेकिन पिछले हफ्ते लवकेश ने जो है मिड वीक इविक्शन खारिज करवाया था और इस बार ऐसा लगता है कि बिग बॉस ने खुद ही खारिज कर दिया है। लाइव फीड में ऐसी कुछ चीजें हुई और शायद बिग बॉस उन चीजों से खफा हैं, तो ऐसे में बिग बॉस ने सारे के सारे जो नॉमिनेशंस थे वो खारिज कर दिए हैं। जो जो लोग, सात लोग नॉमिनेटेड थे घर से बेघर होने के लिए, तो भाई उन सातों के सातों का नाम हटाकर अब सिर्फ एक नाम रह गया है। बिग बॉस ने आ, सजा के तौर पर adnaan shaikh, जो कि हाल फिलहाल जिन्होंने वाइल्ड कार्ड एंट्री मारी है घर के अंदर, उनको नॉमिनेट कर दिया है और सिर्फ एक ही कंटेस्टेंट अब नॉमिनेट है। अरमान भी नॉमिनेटेड नहीं है, सिर्फ एक ही कंटेस्टेंट नॉमिनेटेड है अभी और वो adnaan shaikh है। वोटिंग लाइंस ओपन नहीं हुई है, अदनान को नॉमिनेट कर दिया गया है। लेकिन साथ ही साथ बड़ी अपडेट ये भी है कि अदनान जो है वो बाहर वाले भी हैं। तो क्या होगा, किस तरीके से, मतलब कैसे वो बचने वाले हैं, क्या कहानी बिग बॉस बनाने वाले हैं, ये देखना अब काफी इंटरेस्टिंग रहेगा। और कब जो है वो दूसरा नॉमिनेशन होगा और क्या उसी में अदनान का नाम भी ऐड हो जाएगा, कुछ ऐसा होने वाला है अब जो दूसरा नॉमिनेशन टास्क होगा। क्योंकि क्या होता है कि भाई हफ्ते में ट्यूसडे वाले दिन जो है एक इविक्शन होता है, उसके बाद एक और नॉमिनेशन टास्क होता है और उस वाला इविक्शन जो है वो हम देखते हैं वीकेंड का वार में। तो क्या अब अदनान का नाम जुड़ गया है वीकेंड का वार वाले जो नॉमिनेशन लिस्ट है उसमें, कुछ ऐसा होने वाला है। भाई बहुत ये सारी चीजें बिग बॉस के ये ट्विस्ट जो है फिलहाल प्रिडिक्टेबल नहीं है। देखते हैं क्या होता है। आपको क्या लगता है कमेंट्स में बताइएगा जरूर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।